स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का Subhash study centre YouTube channel पर। आज का यह वीडियो कक्षा 10 के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपको बताएंगे श्याम नारायण पांडे जी का जीवन परिचय बिल्कुल आसान शब्दों में, और इनका जीवन परिचय 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आपको चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय, जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जीवन परिचय, भगवत शरण उपाध्याय जी का जीवन परिचय, सूरदास जी का जीवन परिचय, तुलसीदास जी का जीवन परिचय और बिहारी लाल जी का जीवन परिचय तथा रसखान जी का जीवन परिचय, महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय और रामधारी सिंह दिनकर जी का जीवन परिचय से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएंगे। आप उन वीडियोज को देख करके इन महत्वपूर्ण लेखकों एवं कवियों के जीवन परिचय को बिल्कुल आसान शब्दों में तैयार कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल आसान शब्दों में बताने का प्रयास किया है। इन सभी महत्वपूर्ण लेखकों और कवियों के जीवन परिचय को आप देख लीजिए और लाभ उठाइए तथा वीडियो को शेयर भी करते रहिए। तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप श्याम नारायण पांडे जी का किस तरीके से जीवन परिचय याद करेंगे बिल्कुल आसान शब्दों में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल आसान शब्दों में श्री श्याम नारायण पांडे का जन्म सन 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के ग्राम डुमराव में हुआ था। श्री श्याम नारायण पांडे जी का जन्म कब हुआ था? सन 1907 ईस्वी में। और मैं आपको जानकारी दे दूं कि सन 1907 ईस्वी में ही महादेवी वर्मा जी का जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? फर्रुखाबाद नगर में हुआ था। किस दिन? होली के दिन हुआ था। आप जब महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय पढ़ेंगे तब आपको मिलेगा कि महादेवी वर्मा जी का जन्म सन 1907 ईस्वी में फर्रुखाबाद नगर में होली के दिन हुआ था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि श्याम नारायण पांडे जी का भी जन्म सन 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के ग्राम डुमराव, किस गांव में? ग्राम डुमराव में हुआ था। और आप ध्यान दीजिएगा कि जितना यहाँ पर आप देख रहे हैं रेड पेन से लिखा हुआ, ये सब आप ब्लैक पेन से लिखेंगे। जैसे लिखा है सन 1907, तो इसे आप किस पेन से लिखेंगे जब भी जीवन परिचय लिखेंगे? सन 1907 लिखा है रेड पेन से, और गांव का नाम भी रेड पेन से लिखा है, जिले का नाम भी रेड पेन से लिखा है, ये सब आप ब्लैक पेन से लिखिएगा इस तरीके से। तो श्याम नारायण पांडे जी का जन्म सन 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के ग्राम डुमराव में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव के विद्यालय में ही हुई। श्याम नारायण पांडे जी की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई?
गांव के ही विद्यालय में हुई। इसके बाद वे संस्कृत के अध्ययन के लिए काशी चले गए। इसके बाद श्याम नारायण पांडे जी संस्कृत विषय का अध्ययन करने के लिए कहाँ चले गए? काशी चले गए। और काशी में रहकर इन्होंने काशी में रहकर इन्होंने काशी विद्यापीठ से हिंदी में साहित्याचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की। और काशी में रहकर ही श्याम नारायण पांडे जी ने काशी विद्यापीठ से हिंदी में साहित्याचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की और काशी निवास काल से ही ये काव्य रचनाएं करने लगे थे। और काशी में रहते हुए ही इन्होंने काव्य रचनाएं करना आरंभ कर दिया था। इनकी मृत्यु चौरासी वर्ष की आयु में इनके गांव में ही सन उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी में हो गई थी। इनकी मृत्यु कब हो गई? चौरासी वर्ष की अवस्था में इनके गांव में, यानी जहां इनका जन्म हुआ था डुमराव गांव में, उसी गांव में कब हो गई? सन उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी में हो गई थी। तो बिल्कुल आसान है श्याम नारायण पांडे जी का जीवन परिचय। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक बार पुनः मैं आपको बता दूं कि श्री श्याम नारायण पांडे का जन्म सन 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के ग्राम डुमराव में हुआ था और इनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव के विद्यालय में ही हुई। इसके बाद वे संस्कृत के अध्ययन के लिए काशी चले गए और काशी में रहकर इन्होंने काशी विद्यापीठ से हिंदी में साहित्याचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की और काशी निवास काल से ही ये काव्य रचनाएं करने लगे थे। और श्याम नारायण पांडे जी की मृत्यु चौरासी वर्ष की अवस्था में इनके गांव में ही कब? सन उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी में हो गई थी। आप ध्यान दीजिएगा कि श्याम नारायण पांडे जी का जन्म कब हुआ? सन 1907 ईस्वी में हुआ। और कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के ग्राम डुमरांव में हुआ। और इनकी मृत्यु कब हो गई? सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हो गई। तो आपको बोर्ड की परीक्षा में जब आप जीवन परिचय लिखेंगे तो एक रचना का नाम भी आपको लिखना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाओं के बारे में बता रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न कभी-कभी बन जाता है, यानी इनकी रचनाओं से भी रिलेटेड प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं। पहली है हल्दी घाटी, जौहर, तुमुल, रूपांतर, आरती, जय पराजय, गोरावध, जय हनुमान और शिवाजी। ये कुछ इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और आप जब बोर्ड की परीक्षा में जीवन परिचय लिखेंगे तब आपको किसी एक रचना का नाम वहां पर लिखना है और आपको तीन नंबर मिलते हैं जीवन परिचय और रचना लिखने पर। मैंने आपको मॉडल पेपर के द्वारा बता दिया है। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण मॉडल पेपर से भी रिलेटेड वीडियो देखने को मिलेंगे, जिसमें मैंने बताया है कि आपको बोर्ड परीक्षा में किस तरीके से कॉपी लिखना है, बोर्ड परीक्षा में कॉपी किस तरीके से लिखना है, मैंने आपको बिल्कुल आसान तरीके से बताया है। आप देख सकते हैं उन वीडियोज को, अथवा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी, आप देख सकते हैं और लाभ उठा सकते हैं। क्योंकि आपको बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखने का तरीका भी पता होना चाहिए, अन्यथा आपको याद तो सब कुछ है लेकिन आप यदि कॉपी लिखने का तरीका नहीं जानते हैं तो भी आपको अच्छे नंबर नहीं मिलने वाले। तो आप उन वीडियोज को भी जरूर देखें और अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो यहाँ पर इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं मैंने आपको बता दी: हल्दी घाटी, जौहर, तुमुल, रूपांतर, आरती, जय पराजय, गोरावध, जय हनुमान और शिवाजी। तो इस तरीके से आप इनका जीवन परिचय और किसी एक रचना का नाम आसानी से लिख सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों में शेयर करें और आप अपनी बोर्ड परीक्षा 2022 की बेहतर तैयारी करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि आपकी परीक्षा अब निकट ही आ रही है और आप परीक्षा की तैयारी करना स्टार्ट कर दें। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।